मित्रों नमस्कार, मेरा नाम है दीपिका और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे द Notebook IAS के इस चैनल पे, जहां पे हम The Hindu से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण एडिटोरियल्स और आर्टिकल्स होते हैं उनको बहुत ही विस्तार में कवर करते हैं। और साथ ही हम यहाँ पे आपको सेशन को स्टार्ट करने से पहले एक क्वेश्चन देते हैं जो कि आपका प्रीवियस ईयर से संबंधित क्वेश्चन हो सकता है, जो कि हम ये इंश्योर करते हैं अगर प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है तो वो 10 साल के अंदर का ही क्वेश्चन हो दोस्तों, या फिर वो प्लेसेस इन न्यूज़ से संबंधित क्वेश्चन हो सकता है, पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, किसी भी चीज़ से संबंधित वो क्वेश्चन हो सकता है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। जैसा कि आप सबका एग्जाम बहुत ही नज़दीक है, बेहद नज़दीक है, करीब आता चला जा रहा है आपका एग्जाम, तो इस वजह से यहाँ पे आपकी प्रैक्टिस भी होती रहेगी, साथ के साथ थोड़े थोड़े आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी या प्री के लेवल पे क्वेश्चन को सॉल्व करने की। और दोस्तों मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को भी अच्छे से कर ही रहे होंगे। टेंशन तो हर किसी को हो जाती है दोस्तों अगर एग्ज़ाम नज़दीक आता है तो, लेकिन ये आपका गोल्डन या क्रूशल पीरियड चल रहा है आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो जितना मैक्सिमम हो सके आप इसको यूटिलाइज़ करने की कोशिश करिए। जो बीत गया सो बीत गया, बीते हुए पे तो हमारा कोई बस नहीं है, लेकिन आने वाले पे हमारा बस है दोस्तों। जो चीज़ें बीत जाती हैं उन पे हमारा बस तो नहीं होता, लेकिन हम क्या क्रिएट करने वाले हैं इन फ्यूचर, क्या बनाने वाले हैं इन फ्यूचर, वो तो एटलीस्ट हमारे पे डिपेंड करता ही करता है। देखिए दोस्तों, आप अपने जीवन की, आप अपने जीवन की नायिका बनिए, नायक बनिए, लेकिन आप अपने जीवन के शिकार मत बनिए। मतलब इसका यही है कि नायक नायिका बनने का मतलब है कि आप अपने जीवन को, एटलीस्ट अपने भविष्य को कंट्रोल करिए। ये चीज़ें आपके हाथ में हैं कि आप कैसा फ्यूचर चाहते हैं। आप अपनी परिस्थितियों के शिकार मत हो जाइए कि लाइफ में जो भी परिस्थितियाँ आई, जैसे भी आई, और आपने उसके सामने सरेंडर कर दिया एट इज इट। तो दोस्तों अपने लाइफ के नायक नायिका बनिए और शिकार मत बनिए, यही हमारी हमारी आपसे जो है उम्मीद है। तो चलिए देखते हैं हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स क्या हैं। हम आशा करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आइए देखते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स क्या क्या हैं हमारे। पहला आर्टिकल होगा हमारा India is a bridging power in many ways, Jaishankar. Jaishankar ji ने हमारे कहा है कि India is a bridging power in many ways. ये रायसीना डायलॉग चल रहा है, वहाँ से संबंधित ये न्यूज़ है दोस्तों। हम उन्होंने इंडिया को ब्रिजिंग गैप, ब्रिजिंग पावर के रूप में बताया है कि जो एक तरीके से पुल का काम करती है किसी भी चीज़ के बीच में, तो इस तरीके से मान लो कंट्रीज़ के ही बीच में। अगली न्यूज़ होगी हमारी no need to amend wild life protection act. Kerala यहाँ पे लेकर के काफ़ी टाइम से कोशिश कर रहा है कि हमारी government wild life protection act को चेंज करें 1972 का, लेकिन यहाँ पे अभी गवर्नमेंट ने कह दिया no need to amend wild life protection act. तो हम दोस्तों यहाँ पे देखेंगे इस वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको जिसको लेकर के केरला ने बात कही हुई है। अगली होगी Putin's is not a sustainable style of governance.
यहाँ पे ये चीज़ें हम देखेंगे कि डिसेंट कैसे करने से पुतिन वहाँ पे, आप देख ही रहे हैं कि वहाँ पे नेवलनी जो उनके अपोजिशन लीडर थे उनकी डेथ हो चुकी है, तो उसको लेकर काफ़ी ज़्यादा कंट्रोवर्सी है। और कुछ और भी चीज़ें हैं डेमोक्रेसी से लेकर के और इनकी जो पार्टी होती है वहाँ पे कम्युनिस्ट टाइप की, उन चीज़ों को भी लेकर के, सोशलिज्म को लेकर के, वो भी चीज़ें हम देखेंगे यहाँ पे। अगली न्यूज़ है हमारी, Chinese research ship moors near Maldives raising concern. जो चाइना की वेसल है, पिछले बार पिछले महीने से ही हम पढ़ रहे हैं कि एक चाइनीज़ रिसर्च वेसल जा रही है जा रही है तो अभी पहुँची है, तो उसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे कि कहाँ पे वो पहुँच चुकी है और क्या बातें हैं इसमें। अगला आर्टिकल होगा हमारा intended messages and their interpretation. यहाँ पे आप ये मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है, कहीं पे जो है ये लिखने में कोई क्वेश्चन आए तो काम आ सकता है दोस्तों, क्योंकि बात यहाँ पे क्या कही जा रही है कि intended messages and their interpretation, जो मैसेजेस की मैसेजेस और वीडियोस की क्लिप कट करके बीच में डाल देते हैं लोग, उनका फिर जो है क्या इम्पैक्ट हो जाता है बाद में और लोग उस पर ध्यान नहीं देते। तो इनसे संबंधित एक आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, वो हम देख लेंगे यहाँ पे। Are Interpol's notices being politically exploited, काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसमें कुछ टर्म्स दिए हुए हैं इंटरपोल की रिपोर्ट को लेकर के, वहाँ से नोटिस को लेकर के, एक ब्लू ब्लू कॉर्नर नोटिस और रेड कॉर्नर नोटिस जाए जारी करता है इंटरपोल, तो उसके बारे में हम देखेंगे। और यहाँ पे और भी नोटिस जारी करता है इंटरपोल, तो उसके बारे में भी हम यहाँ पे देखेंगे। अगला आर्टिकल होगा हमारा government unveils four web portals for new publishers. जो न्यू पब्लिशर्स है, टीवी चैनल्स हैं, न्यूज़पेपर्स हैं, उनके लिए गवर्नमेंट ने चार पोर्टल्स को लॉन्च किया है, तो उसको हम देखेंगे कौन कौन से पोर्टल्स हैं दोस्तों। अगला होगा हमारा elevated road for animals in Kaziranga park gets approval. Kaziranga park में जो है एक रोड की बात कही जा रही थी जो उनके कॉरिडोर को जोड़ती है, तो इसके बारे में हम यहाँ पे देखेंगे कि क्या न्यूज़ रही है। तो चल लेते हैं, हम अपने क्वेश्चन से स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तों। <clears throat> क्वेश्चन क्या है हमारा, हम देखते हैं यहाँ पे। With reference to Indian laws about wildlife protection consider the following statement. ये पी वाई क्यू है हमारा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, 2022 का क्वेश्चन है दो आई थिंक अगर है तो। क्या है, with reference to Indian laws about wildlife protection consider the following statements. देखिए दोस्तों, मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि आप पढ़ाई में हैं और पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप इस क्वेश्चन को ना अपने कॉमन सेंस से देने का प्रयास करिएगा। बहुत आसान सा क्वेश्चन है। देखिए ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में छूट जाते हैं और बाद में आने के बाद में हमें ऐसा फील होता है कि यार ये तो बहुत ही लो हैंगिंग फ्रूट था, ये तो हम थोड़ा सा दिमाग लगाते तो वहाँ पे टैकल कर लेते इस क्वेश्चन को। और यहाँ पे आप जानते हैं एक एक दो दो क्वेश्चन से कितने लोगों का सिलेक्शन हो जाता है, कितने लोग पीछे रह जाते हैं। तो हम ऐसे भी क्वेश्चन आपके सामने लेकर के आ रहे हैं और आप जानते हैं कि कोई ना कोई आर्टिकल भी इसमें मौजूद होता है, तो आप वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट से संबंधित एक आर्टिकल भी हमारा इसमें मौजूद है, लेकिन यहाँ पे आप उसको नहीं भी पढ़ेंगे तो भी इस जो है इन ऑप्शंस को भी ध्यान से देखेंगे तो आप एक कॉमन सेंस को अप्लाई करके इसमें से आंसर निकाल सकते हैं।
देखिए, हम यहाँ पे तुक्का मारने की बात नहीं कह रहे हैं, हम यहाँ पे आपके कॉमन सेंस को अप्लाई करने की बात कर रहे कह रहे हैं। देखिए, एग्ज़ाम में जब प्रेशर होता है इंसान को तो वहाँ पे अभी सब लोग यही कहेंगे कि एग्ज़ाम में बैठने के बाद फिर नहीं समझ में आता है, ये होता है। तो हम पहले से ही थोड़ी थोड़ी ऐसी चीज़ों की प्रैक्टिस करते रहेंगे तो जिससे हम एग्ज़ाम में भी बैठें तो भी वहाँ पे चीज़ें हम आसानी से टैकल कर सकें। तो इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि आप कॉमन सेंस का अप्लाई करिए, यहाँ पे अपने सामान्य बुद्धि का अप्लाई करिए और इसका आंसर देने का कोशिश करिए, आंसर देने की कोशिश करिए। ऑप्शंस में क्या है आपके? पहला है wild life animals are the sole property of the government, ध्यान देना है आपको। दूसरा ऑप्शन है when a wild animal is declared protected such animal is entitled for equal protection whether it is found in protected areas और आउटसाइड। ठीक है, ध्यान देना है, आसान क्वेश्चन है, ध्यान से करेंगे तो हो जाएगा ये। अगला है apprehension of a protected wild animal becoming a danger to human life is a sufficient ground for its capture or killing. Which of the statement given above is uh, correct? पहला one and two, B two only, C one and three only, D three only. Hindi में देख लेते हैं। वन्यजीव संरक्षण के बारे में भारतीय कानूनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला, जंगली जानवर सरकार की एकमात्र संपत्ति है, एकमात्र संपत्ति है, ध्यान रखना है। जब किसी जंगली जानवर को संरक्षित को घोषित किया जाता है तो ऐसा जानवर समान सुरक्षा का हकदार होता है, चाहे वह संरक्षित क्षेत्र में पाया जाए या बाहर पाया जाए। ध्यान देना है इस पे भी। अगला आपका है, किसी संरक्षित जंगली जानवर के मानव जीवन के लिए खतरा बनने की आशंका की बात कही जा रही है, उसे पकड़ने या मारने के लिए पर्याप्त आधार है। ऊपर दिए गए कथनों में से कौन सा से सही है? पहला एक और दो, दूसरा केवल दो, तीसरा एक और तीन, चौथा केवल तीन। तो आपको अपना सामान्य बुद्धि का प्रयोग करना है दोस्तों और इसका आंसर देना है। बात यह देखिए, मैं यहाँ पे जैसे आपको नॉर्मल बता दे रही हूँ कि आशंका अगर कोई भी जानवर जो है कोई भी क्या कहते हैं किसी संरक्षित जंगली जानवर के मानव जीवन के लिए, संरक्षित जंगली जानवर है, ये प्रोटेक्टेड एरिया का जानवर है और मानव जीवन के लिए खतरा बन जाने की आशंका की बात कही जा रही है, तो ऐसे तो आपको आशंका होगी कि टाइगर भी हमारे ऊपर अटैक कर सकते हैं, ये ऐसे जो है प्रॉब्लम हो सकती है, तो क्या हम जाकर के उनको मार सकते हैं वहाँ पे? जब एक्चुअल में कुछ हमारे पास प्रूफ होगा या हमें कुछ चीज़ें मिलेंगी या वो एक्चुअल में कुछ ऐसा कर रहे होंगे तो ही तो हम इन चीज़ों का स्टेप ले सकते हैं। अदरवाइज हम किसी चीज़ की आशंका पे तो किसी को भी कोई आशंका हो सकती है दोस्तों, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे आंसर देने की कोशिश करिएगा ज़रूर से। और यहाँ पे आप अगर थर्ड वाले ऑप्शन को ही देखेंगे तो आपका तो आ, लेंगे तो आपका वैसे ही दो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाता है, तो बाकी आप निकालने की कोशिश कीजिए। बाकी हम इस क्वेश्चन पे आएंगे और इसका आंसर देखेंगे।
और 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 आप लोग जो है हमें सब्सक्राइब नहीं कर रहे दोस्तों, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि करिए सब्सक्राइब यार, मतलब हमारा भी मोरल बूस्ट होता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं, देखते तो हैं लोग लेकिन वो हमें सब्सक्राइब नहीं करते। हम यहाँ पे मेहनत करते हैं, लेके आते हैं कंटेंट आपके लिए, वो भी हम सोचते हैं कि जितना अच्छा हो सके उतने ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड करें और फ्री ऑफ कॉस्ट आपको कई ढेर सारे कंटेंट मिल जाएंगे हमारे पूरे चैनल पे, चाहे वो जो है आपकी एनसीईआरटी से संबंधित हो, चाहे वो आपका ये सीसैट से संबंधित हो, और भी चीज़ों से संबंधित हम यहाँ पे लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो आप लोगों से भी रिक्वेस्ट है कि आप लोग भी थोड़ा सपोर्ट करिए, जिससे कि हमें इसमें जो है अपने आप को और ज़्यादा इम्प्रूव करने का मौका मिले। और आप लोगों को कुछ भी ऐसा लगता है कि हमें इम्प्रूव करने की ज़रूरत है तो प्लीज़ हमें कमेंट में सजेस्ट कीजिए, हम उसको ज़रूर से जो है कंसीडर करेंगे और उस पर हम काम करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। तो लेकिन आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब तो करिए एटलीस्ट। देखिए पहले पेज किया पहला आर्टिकल है तो मैंने सोचा थोड़ा सा डिस्कस कर दो आपसे। वो क्या है, India India a bridging power in many ways. Jaishankar Jaishankar बातचीत कर रहे थे, उन्होंने हमारे external affairs minister S Jaishankar Prasad, जिनके बारे में आपने देखा होगा बहुत ही न्यूज़ में रहते हैं और बहुत ही डैशिंग इंसान है हमारे वो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के लिए, और जो है लोगों बहुत मतलब अच्छे इंसान है वो, बहुत ही अच्छे से हैंडल करते हैं हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स को, तो इस वजह से वो काफ़ी न्यूज़ में भी रहते हैं। India a bridging power in many ways, उन्होंने बताया, उन्होंने कहा कि जो है इंडिया ब्रिजिंग पावर है, मतलब कि वो पुल बनाने का काम करता है, ना कि चीज़ों को तोड़ने का काम करता है। बहुत सी कंट्रीज़ का इंटेंशन अलग हो सकता है, लेकिन हम जो है मल्टीलैटरलिज्म में भरोसा करते हैं। मल्टीलैटरलिज्म एक जानते हैं आप, यूनिलैटरलिज्म होता है, बाईलैटरलिज्म होता है, मल्टीलैटरलिज्म होता है। तो देखिए यहाँ पे उन्होंने बोला multilateralism will exist side by side with national interest with the calculations, competitions. We should strive for common ground, though it will never be perfect, says External Affairs Ministry. Multilateralism क्या, लैटरलिज्म क्या होता है दोस्तों? ये बहुपक्षवाद आप कह लीजिए, ठीक है। यूनिलैटरलिज्म एक पक्ष की बात होती है, बाईलैटरलिज्म आपने सुना होगा, द्विपक्षीय जब समझौते होते हैं देश के बीचों में तो वहाँ पे हम बाईलैटरलिज्म का यूज़ करते हैं। तो आप ये मल्टीलैटरलिज्म को बहुपक्षवाद, मतलब जहाँ पे कई पक्ष एक साथ में मौजूद हैं, तो वहाँ से ये समझ लीजिए। इन्होंने क्या कहा, India is a bridging power in many ways, external external affairs minister Jaishankar said on Tuesday while stating that multilateralism would exist side by side with national interest. हमारे नेशनल नेशनल इंटरेस्ट, राष्ट्रीय हित के साथ साथ में हमारा जो है यहाँ पे मल्टीलैटरलिज्म भी साइड बाय साइड जो है एग्जिस्ट करेगा। हम और लोगों की भी बातें सुनते हैं। इन्होंने वहाँ पे ये भी मेंशन किया कि जैसे हमारा कश्मीर का मुद्दा था तो हम उसको लेकर के पहुँच गए थे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, और वहाँ पे हमने इन चीज़ों के बारे में बात भी करी थी। हालांकि कुछ लोगों ने इसको पॉलिटिकल जो है पॉलिटिकली मोटिवेटेड बताया, किसी और तरीके से बताया, लेकिन उन्होंने कहा कि लेकिन हमने यहाँ पे पूरी कोशिश करी थी, लोगों का इंटेंशन अदर कंट्रीज़ का अलग हो सकता है। जहाँ पे जैसे कहा उन्होंने Kashmir aggression issue to United sorry United Nations में लेकर के पहुँचे हुए थे हम, and other made it into an accession issue for geopolitical reasons. जो जियोपॉलिटिकल मतलब भू राजनीतिक मामलों के तौर पे कुछ लोगों ने इसको अलग से इशू के बारे में बताया, लेकिन हम तो लेकर के इसको पहुँचे थे ना यूएन में, जहाँ पे हमने बहुत से पक्षों की बात सुनने की कोशिश करी, वहाँ पे जानने समझने की कोशिश करी। तो हम इसमें भरोसा करते हैं मल्टीलैटरलिज्म में, लेकिन हमारा नेशनल इंटरेस्ट, हमारा राष्ट्रीय हित भी तो होगा कुछ, जिसको हम साइड बाय साइड अपना इंटैक्ट और उसको सुरक्षित करते हुए चलेंगे। और यहाँ पे बात हो रही थी, he was speaking in a panel themed, एक पैनल में बात कर रहे थे, जिस थीम क्या थी उस पैनल की, a tapestry of truths, can the two hemisphere agree, a tapestry of truths, can the two hemisphere agree. इस जो है थीम की जो है एक पैनल था इस थीम पे बेस्ड, जिसमें वो बात कर रहे थे और इसी में ही उन्होंने बताया। और आगे उन्होंने क्या कहा, along with his counterparts from Netherland से लोग आए थे, Hanke Bruins Slot, Hanke Bruins Slot and January Yusuf and January Yusuf Makamba from Tanzania से आए थे, जॉर्गे क्विरोगा आए थे, former president Bolivia and Anwar bin Mohammed Gargash diplomatic adviser to the president of UAE. ये सारे लोग यहाँ पे मौजूद थे। ये आप जानते हैं रायसीना डायलॉग होता है हमारा एक। रायसीना डायलॉग क्या होता है, 2016 से स्टार्ट किया गया था, ये नौवां एडिशन था। 2016 से हमने रायसीना डायलॉग स्टार्ट किया है, जो ढेर सारी कंट्रीज़ हैं। यहाँ पे हम मल्टीलैटरिज्म लैटरलिज्म को जो है प्रमोट करते हैं कि ढेर सारी कंट्रीज़ के जो है हेड आए, वहाँ के जो मिनिस्टर्स हैं वो आए और यहाँ पे बातचीत करें, जो इश्यूज़ है, जो मुद्दे हैं उनके बारे में हम यहाँ पे बातचीत करके कोई डिसीजन लें और चीज़ों के बारे में भी एक दूसरे से बात करें। तो ये दो हज़ार नौवां नाइन्थ एडिशन था अभी का हमारा, और हमने 2016 से ये स्टार्ट किया हुआ है रायसीना डायलॉग। अब रायसीना के बारे में जानते होंगे, रायसीना हिल्स है जहाँ पे हमारी जो सबसे इम्पोर्टेंट गवर्नमेंट की बिल्डिंग्स है वो बनी हुई हैं। आप देखेंगे कि राष्ट्रपति भवन है, वहाँ पे पीएमओ है, ये सारी चीज़ें आप रायसीना जो है हिल्स पे देख सकते हैं। तो इसी से ही जो है हम इसको रायसीना डायलॉग के नाम से जानते हैं दोस्तों, क्योंकि वहीं पे ही ये बैठ के चल रही हैं। चलते हैं हम अपने अगले आर्टिकल की तरफ। आर्टिकल हमारा क्या है, no need to amend wild life protection act, union minister of environment forest and climate change. पहले ये इसका नाम यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ environment ही था, इसमें बाद में इसको जोड़ करके चेंज किया गया है दोस्तों, environment forest and climate change, EFCC। कौन है हमारे union minister environment forest and climate change के? भूपेंद्र यादव। इन्होंने कहा said that there is a no need of for any amendment in the wild life protection act 1972 to address human wild life conflict. ये हमारे environment के पेपर के लिहाज से इंपॉर्टेंट जो है आर्टिकल है दोस्तों। तो हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। बात क्या हुई कि केरला गवर्नमेंट ने वहाँ पे आप देखेंगे कि हाथियों से या फिर अदर कुछ जानवर होते हैं तो काफ़ी ज़्यादा ह्यूमन और जो है एनिमल कॉन्फ्लिक्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो यहाँ पे केरला ने कहा कि आप जो है जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है W P A, W P A nineteen seventy two है, 1972 है। आप जानते हैं कि 1972 में ही स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस हुआ था जहाँ पे इंदिरा गांधी गई थी। उसके बाद आने के बाद ये इन्होंने हमारा डब्ल्यू पी ए 1972 दिया था, वहीं से जो है प्रेरित होकर के एक तरीके से बाद में हमारा टाइगर प्रोजेक्ट भी आया था, 1973 में आया था, हाँ 1973 में आया था। तो ये सारी चीज़ें थी। तो इस 1972 में उन्होंने कहा है कि कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत है जिससे हम यहाँ पे अपने ह्यूमन और एनिमल कॉन्फ्लिक्ट को जो है एड्रेस कर पाएँ, उसको जो है कुछ हम उसमें स्टेप ले पाएँ। तो बात क्या कही गई कि जो हमारा डब्ल्यू पी ए का सेक्शन 11 है, सेक्शन 11 है, सेक्शन 11 है, सेक्शन 11 है, 11 सेक्शन क्या कहता है कि एक जो आपका वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन वार्डन होता है दोस्तों, उसके बारे में ये हमारा बात करता है आपका सेक्शन 11 कि अगर कोई भी एनिमल है, chief chief wild life warden होता है, chief chief wild life warden होता है, चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है, वो पूरे State में एक ही chief life wild life warden होता है। तो इसके ही हाथ में होता है कि अगर कोई जानवर मतलब पागल हो गया है या कुछ को ऐसी इंजरी हो गई है, ऐसी बीमारी हो गई है कि वो दोबारा कभी ठीक नहीं हो सकता, या वो बहुत ज़्यादा मैनियक हो गया है, वो मतलब कि जा करके ऐसी जगहों पे ह्यूमन की बस्ती में, मानव मानव बस्ती में जाके अटैक कर रहा है, मार रहा है लोगों को, या कुछ ऐसी चीज़ें कर रहा है, तो ये इन्हीं के हाथ में होता है कि वो जो है उसके शिकार की अनुमति दे दें कि आप इस जानवर का शिकार कर सकते हैं अगर वो प्रोटेक्टेड हमारा जानवर है, तो इनके हाथ में होता है। तो यहाँ पे बात क्या कही गई है कि, और ये एक तरीके से सेंटर की तरफ से अपॉइंट होते हैं ये हमारे चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन, और लेकिन एक होते हैं हमारे C C Fs, C C Fs, chief conservator forest, forest, chief conservator of forest, chief conservator of forest, C C Fs, chief conservator conservator of forest होते हैं दोस्तों, जो हमारे वन्य जीव संरक्षक होते हैं। ये होते हैं कितने? ये होते हैं पांच, ये पांच लोग होते हैं। तो हमारा जो सेक्शन क्या है, 11 है, 11 में ही ये बात कही गई है। 11 देखिए ये है, and if necessary as the chief wild life warden, chief wild life warden, देखिए बात आगे क्या है, any amendment in the wild life protection act 1972 to address human wild life conflict as the chief wild wildlife warden was empowered to trap, trap में पकड़ना किसी को, catch and if necessary shoot wildlife according to section 11 of the act. ठीक है, सेक्शन 11 ऑफ द एक्ट यही कहता है कि जो हमारा वाइल्ड लाइफ वार्डन होता है वही किसी जानवर को पकड़वा सकता है, कैच करवा सकता है, जब जरूरी लगे तो उसको शूट करवा सकता है। तो इन्होंने कहा कि आप इस अधिकार को चेंज करके जो इलेवन, इलेवन वन ए के तहत में है दोस्तों, eleven one A section eleven one A के तहत में है हमारे वाइल्ड लाइफ एक्ट के, इसको चेंज करके जो वन्य जीव संरक्षक है, पाँच होते हैं, आप उनको हैंड ओवर कर दो ये जो है सारे अधिकार, जिससे कि वो उनको ज़रूरत लगे वहाँ पे वो ढेर सारे होते हैं और वो ज़्यादा ग्राउंड लेवल पे चीज़ों को देखते रहते हैं, तो वो उसको जो है एड्रेस कर पाएंगे। अगर उनको ज़रूरत लगी तो वो जो है शिकार करने की अनुमति दे दे। लेकिन यहाँ पे आप यही समझ लीजिए कि कॉन्फ्लिक्ट और ज़्यादा बढ़ जाएगा, कब कौन किस जो है इंटेंशन से मरवा दे किसी उसको, तो ये भी तो हम नहीं कह सकते। पोचिंग वगैरह होती ही है दोस्तों। तो हम इसको और जो है फिर हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उन्होंने कह दिया कि नहीं, हम ऐसा करना पॉसिबल नहीं है, आप इसको ज़्यादा बेटर तरीके से एड्रेस करने की कोशिश करो। आपके लेवल पे, आपके एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पे यहाँ पे खामियां नज़र आ रही हैं, जिसकी वजह से ये ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बढ़ रहा है, ना कि इसकी वजह से। तो उन्होंने कहा कि आपको जो है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को ज़्यादा बेटर, लोकल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको ज़्यादा बेटर तरीके से एड्रेस करिए कि ये चीज़ों को देखें और चीज़ों को समझें। तो चलिए आगे चल लेते हैं और हम देख लेते हैं हमारा अगला आर्टिकल क्या है दोस्तों। अगला आर्टिकल है death of dissent. Death of dissent की बात क्या है, Putin's is not a sustainable style of governance. Sustainable मतलब क्या होता है, संवहनीय आप जिसको कहते हैं सस्टेनेबल। एस डी जीज आपने भी सुना होगा सस्टेनेबल। मैं आपको कुछ कुछ ऐसे शब्द बताते चली जाती हूँ। सस्टेनेबल, सस्टेनेबल मतलब होता है संवहनीय, मतलब कि कोई चीज़ जो लॉन्ग टर्म तक चले। इसका जो नॉर्मल हमारी एस डी जीज जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, सत्रह गोल्स है उसमें, तो एस डी जीज को डी को जो एस को जो सस्टेनेबल को हम इसीलिए एड्रेस करते हैं कि सस्टेनेबल मतलब होता है कि आज जो हमारे पास रिसोर्सेज अवेलेबल है हम उनका अभी जितना यूज़ कर पा रहे हैं तो हम का हम उनका इतना ज़्यादा कंजर्वेशन करें, इस तरीके से उनको संरक्षित करके चलें कि हमारी आने वाली पीढ़ी भी उसी मात्रा में उन चीज़ों का यूज़ कर सके। इसी को हम संवहनी संवहनीय विकास आप कह लीजिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात कह लीजिए, ऐसी चीज़ें होती हैं। तो लेकिन यहाँ पे ये पॉलिटिकली वे में यूज़ किया गया है, यूज़ किया गया है कि Putin is not Putin is not a sustainable style of governance. उनकी जो गवर्नेंस है पुतिन की, रशिया के जो प्रेसिडेंट हैं उनकी जो गवर्नेंस है वो सस्टेनेबल गवर्नेंस नहीं है कि वो लॉन्ग टर्म तक चल पाए, क्योंकि वो इस तरीके से काम कर रहे हैं वहाँ पे कि अभी बहुत ज़्यादा कियोस क्रिएट हो रहा है। कियोस क्या क्रिएट हो रहा है दोस्तों कि अभी जो नेवेलनी थे, the death of Alexei Navalny, वो जेल में बंद थे, उनकी वहाँ पे डेथ हो गई और ये एक्यूजेशन लगाया जा रहा है कि पुतिन जी ने उनको मरवा दिया है, क्योंकि जो नेवेलनी थे वो एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन लीडर थे रशिया के और बहुत बारी उन्होंने बहुत सी चीज़ों को लेकर के आवाज़ रेज करी थी और उनको 2020 में भी पॉइजन किया गया था, 2020 में भी उनको जहर दिया गया था, मारने की कोशिश की गई थी। बाद में उनको यूरोप भेजा गया, वहाँ से उनको फिर ट्रीटमेंट हुआ, फिर वो फिर भी उनमें इतनी हिम्मत थी कि वो लौट करके फिर से रशिया आ गए। फिर यहाँ पे उनको उठा करके गवर्नमेंट ने जेल में डाल दिया कुछ चीज़ों को चलते हुए कि जिससे कि वो ज़्यादा वॉइस रेज ना करे, लेकिन फिर भी वो अपनी आवाज़ को उठाते रहे। और फाइनली अब जब वहाँ का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन बहुत ज़्यादा नज़दीक है तो उनकी अभी डेथ हो चुकी है।
तो इसको देखते हुए यही कहा जा रहा है कि डेथ ऑफ डिसेंट मतलब डिसेंट मतलब असहमति, असहमति के प्रति एक तरीके की असहमति की जो है मौत हो गई है वहाँ पे। देखिए कुछ भी हो, डेमोक्रेसी में आपको जो है असहमति जाहिर करने का अधिकार तो होता ही है दोस्तों। आप इनकी सोशलिज्म वाली जो पॉलिसी है, देखिए पहले जो मार्क्स ने जो पॉलिसी अडॉप्ट करी थी कि किस तरीके से हम सोसाइटी को चलाएंगे, पूरा जो बुर्जुआ एक जो है वर्ग होगा और जो सर्वहारा वर्ग होगा, फिर सारा इस, उनका तो कहना था मार्क्स का कि फाइनली जाकर के State ही ख़त्म हो जाएगा, लोग अपने आप से ही जो है अपने आप को हैंडल करेंगे, मतलब कि शासन करेंगे, जहाँ पे फाइनली State का कोई रोल ही नहीं होगा, क्योंकि जो State होती है वो सिर्फ और सिर्फ किसके पक्ष में काम करती है, वो जो अमीर लोग हैं उन्हीं के पक्ष में काम करती है। लेकिन अब उन्हीं के ही थॉट को लेकर के यहाँ पे ये सारे जो है गवर्नमेंट स्टैब्लिश हुई थी, चाहे वो चाइना की हो चाहे वो रशिया की हो। लेकिन बाद में अब क्या हुआ कि अब वो जो है पूरे के पूरे आप देखेंगे कि जो जिन चीज़ों को लेकर के वहाँ पे गवर्नमेंट स्टैब्लिश हुई थी उनका पूरा का पूरा फंडा ही चेंज हो गया है। यहाँ पे 24 साल से पुतिन वहाँ पे आप समझ लीजिए कि प्रेसिडेंट के पद पे हैं और अगले भी छः साल के लिए, क्योंकि वहाँ का छः साल का प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है दोस्तों, तो चौबीस साल से हैं, मतलब चार साल का टर्म उनका पूरा हो चुका है और अगले भी छः साल के लिए पूरी संभावना है, उम्मीद है, मतलब होगा ही कि पुतिन ही बनेंगे, क्योंकि जब अपने अपोजिशंस को मरवा ही देंगे दोस्तों तो वो फिर जो है कहाँ से ही अपोजिशन बचेगा जो कि लड़ सके। इसके पहले भी उन्होंने Boris Nemtsov, Boris Nemtsov another opposition politician who also fell into the second category was shot dead in 2015 in Moscow. 2015 में ये भी एक अपोजिशन लीडर थे जिनको मार दिया गया था मॉस्को में। और यहाँ पे तो साफ-साफ बात हो गई थी कि जिसने भी यूक्रेन पे जो है रशिया के अटैक को का विरोध किया है कि रशिया को यूक्रेन पे अटैक नहीं करना चाहिए था, वो जो है भाई प्रेसिडेंशियल इलेक्शन नहीं लड़ सकता है, वो लड़ने का अधिकार नहीं है, मतलब कोई भी अपनी असहमति तो व्यक्त कर ही नहीं सकता, उसकी सारी असहमति को दबा दिया गया है यहाँ पे। लेकिन आज के टाइम पे ज़रूरी है अपनी असहमति व्यक्त करना, राइट टू डिसेंट होना चाहिए दोस्तों, क्योंकि अगर आप जो है देखिए हम लोकतंत्र में तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आप अभी आप देख रहे हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड का मामला कितना ज़्यादा जो है न्यूज़ में रहा था, और सच में ये तो बहुत ही पाँच सालों से लगातार ये चीज़ें चल रही थी और हमारे ही नीचे चल रही थी, फिर भी अभी भी लोगों को आप देखेंगे तो उनको ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम क्या है, हम एक तरीके से एक अवेयर नागरिक बनना ही नहीं चाहते, हम बस अपने ही एक कुंभ मंडूक तरीके से रहना चाहते हैं और हम ज़्यादा चीज़ों के बारे में सोचना ही नहीं चाहते, क्योंकि हम सोचते हैं कि जितना ही ठीक है उतना ही ठीक है, हम अपने ही एक दुनिया में रमे रहते हैं और इतनी चीज़ें घट जाती हैं, हो जाती हैं, हमें सिर्फ उन चीज़ों पे हमारा फोकस जाता है जो हम शॉर्ट्स चला रहे होते हैं, जो र्यूमर्स हमारे सामने आ जाती हैं, जो वीडियोस की क्लिप छोटी सी कट के हमारे जो है शॉर्ट्स में आ जाती हैं, उनको देख करके हम इतने ज़्यादा उतावले हो जाते हैं और लड़ाई करने के लिए तैयार हो जाते हैं, लेकिन ऐसी चीज़ों पे हमारा ध्यान नहीं जाता है।
तो यहाँ पे और वो डेमोक्रेसी के लिए प्रॉब्लमेटिक तो है ही है दोस्तों, ऐसा नहीं है, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने भी कम्प्लीटली जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित किया और कहा कि ये बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंट भी नहीं है, जिसको लेकर के ये जो है लाया गया था हमारा इलेक्टोरल बॉन्ड का मामला। लेकिन हम लोग हैं, हम एज अ नागरिक सोते ही रहते हैं, हम जग कहाँ पाते हैं दोस्तों, जब चीज़ें हो जाती हैं तब भी हम जग नहीं पाते हैं और बाद में हम ये कंप्लेन कर रहे, करते रहते हैं कि ऐसा हो गया, वैसा हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो ये चीज़ें थी थोड़ा सा जो मैंने आपको बता दी, ये आप कहीं पे यूज़ कर सकते हैं, आप आंसर राइटिंग कर रहे होंगे या फिर कोई ऐसी चीज़ें आ जाए तो वहाँ पे आप इसको यूज़ कर सकते हैं कि पुतिन का वहाँ पे क्या चल रहा है। आप देखते हैं एक होती है सोशलिस्ट, एक होती है कम्युनिस्ट। कम्युनिस्ट का मतलब आप कह लीजिए जो चाइना की, चाइना की गवर्नमेंट है वो कम्युनिस्ट गवर्नमेंट कह लीजिए। कहने को तो ये अपने आप को सोशलिस्ट कहते हैं, लेकिन सोशलिज्म इनके यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है। कम्युनिज-, कम्युनलिज्म ही, कम्युनिस्ट पार्टी के ही तौर पे दिखाई दे रहे हैं। कम्युनिस्ट पार्टी में क्या होता है दोस्तों कि वहाँ पे अपनी बात को मनवाने के लिए एक तरीके से फोर्स का प्रयोग करना, ज़बरदस्ती के फोर्स का प्रयोग करके इक्वलिटी, इक्वलिटी समानता लाने के लिए मतलब कि फोर्स का प्रयोग करना, बल प्रयोग के माध्यम से समानता लाने की कोशिश होती है वहाँ पे। सोशलिज्म में ऐसी चीज़ नहीं होती है, गवर्नमेंट समानता लाने की कोशिश करती है। तो चलिए आगे अगले आर्टिकल की तरफ चल लेते हैं। Chinese research ship moors near Maldives raising concern. इनका जो चाइना का शिप था शियांग यांग होंग ओ थ्री, क्या नाम था इसका? शियांग यांग होंग ओ थ्री। ये चाइनीज जो है रिसर्च वेसल है, काफ़ी हाईटेक रिसर्च वेसल बताई जा रही है और ये मालदीव के तट पे पहुँच चुकी है, उसके कोस्ट पे पहुँच चुकी है, जिसको लेकर के इंडिया ने काफ़ी टाइम से अपना इशू रेज किया हुआ था, कंसर्न रेज कर रही थी इंडिया कि ऐसा नहीं होना चाहिए। बाद में फिर मालदीव का ये बयान आया था कि नहीं, ये कोई रिसर्च वेसल नहीं है, ये एक जो है रूटीनी शिप है जो आकर के यहाँ पे मान लीजिए चाइना के लोग वहाँ पे काम कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं तो उनके लिए कुछ प्रोवाइड करना होगा, कुछ कार्मिकों को ले जाना होगा वापस चाइना में, कुछ को ला के छोड़ना होगा, तो इसलिए ये शिप आ रही है और ये कुछ टाइम में ही चली जाएगी। लेकिन जो अमेरिका का एक थिंक टैंक है उन्होंने बताया कि ये जो है research vessel, America and American think tank has alleged that a vast fleet of China's scientific research, ये scientific research ship is collecting data from the oceans, ये महासागरों से डेटा कलेक्ट कर रही है, in including in the Indian Ocean region से भी जो है डेटा कलेक्ट कर रही है फॉर मिलिट्री पर्पजेस, जो मिलिट्री पर्पज के लिए डेटा कलेक्ट करे, स्पेशली फॉर सबमरीन ऑपरेशंस, जो सबमरीन ऑपरेशंस हैं उनके लिए, जो समंदर के नीचे चलने वाले जहाजें हैं उनके ऑपरेशन के लिए डेटा इनडायरेक्टली कलेक्ट करने की कोशिश कर रही है। और यहाँ पे बताया हमारी गवर्नमेंट ने कि जो हम इसको ट्रेस नहीं कर पा रहे थे। ये जो शिप जा रही थी ये not visible on common tracking sites starting from January 22, जनवरी 2022 से ये स्टार्ट हुई थी और अभी जा कर के पहुँची है ये शिप वहाँ आपके मालदीव में। लेकिन इसको जो है जो नॉर्मल विजिबल जो कॉमन ट्रैकिंग डिवाइस है उस पर ये विजिबल नहीं हो रही थी, क्योंकि सब कुछ इसका जो ट्रैकिंग डिवाइस था उसको बंद कर रखा था चाइनीज चाइना की इस वेसल ने। तो इसको लेकर के और ज़्यादा कंसर्न्स जो है रेज हो रहे हैं इंडिया की तरफ से। जैसा कि आप जानते हैं श्रीलंका को भी भारत ने बोल दिया था कि भाई आप ऐसे रिसर्च वेसल्स को मत बुलवाओ, तो श्रीलंका ने 2024 से इस चीज़ की मनाही कर दी थी, जो कि हमारे लिए बहुत ही अच्छी न्यूज़ थी। और इंडिया जो है श्रीलंका का काफ़ी अच्छा, श्रीलंका और इंडिया का काफ़ी अच्छा जो है रिलेशन रहा है, संबंध रहा है, इंटरनेशनल रिलेशन रहा है हमारा। बीच के कुछ टाइम में जो है कुछ कियोस्क क्रिएट हुए, लेकिन उसको छोड़ दिया जाए तो इंडिया, भारत और श्रीलंका का काफ़ी अच्छे रिश्ते रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि हमारे राम जी वहाँ पे गए थे, श्रीलंका में ही रावण को मारा था उन्होंने और वहाँ से सीता मैया को लेकर के आए थे। तो इस वजह से भी एक बहुत पुराना ही संबंध है हमारा श्रीलंका के साथ में। हालाँकि वहाँ पे लोग जानते हैं कि नहीं जानते हैं ये अलग मुद्दा है, लेकिन हमारे लिए तो वो एक तरीके से श्रीलंका, श्रीलंका नहीं वो लंका ही है जो कि रावण की नगरी थी। चलिए चलते हैं आगे। ये यहाँ पे नाम क्या था इसका, शियांग यांग होंग थ्री, जो कि डिवाइसेस पे, ट्रैक डिवाइसेस पे वो ट्रैक नहीं की जा रही थी, लेकिन चाइना ने इसको बाद में खारिज कर दिया कि नहीं ऐसी बात नहीं है। अगली न्यूज़ है हमारी intended message and their interpretation. It is a common for short clips of statements by public figures often taken out of context to go viral. आप देखते हैं जो आज के दिन का काम क्या है लोगों का, सुबह उठा, फोन उठाया, शॉर्ट्स स्क्रॉल करने लग गए, चाहे वो यूट्यूब पे हो चाहे वो इंस्टा पे हो। अब यहाँ पे छोटी छोटी क्लिप्स आती हैं और देखिए ये भी एक बहुत ही बेहद डिफरेंट तरीका जो है ईजाद किया लोगों ने कि उन्होंने एक, क्योंकि जो हमारा जो इंसान है, ह्यूमन ब्रेन है, वो चाहता है कि उसको एंटरटेनमेंट बहुत छोटे स्पैन पे जो है उसको मनोरंजन मिलता रहे, मिलता रहे, मिलता रहे। तो शॉर्ट्स इसी तरीके से बनाई गई हैं कि तीस सेकंड की हो गई, पचास सेकंड की हो गई, साठ सेकंड की हो गई, तो वो क्या करती हैं, इंसान को बांध के रखती हैं। और ये नहीं कि आपको सिर्फ एक टॉपिक पे आपको लंबी वीडियो देखनी है, हर तीस सेकंड में आप स्क्रॉल कर रहे हो। तो आप लोग देखते हैं कि लोग जो है तीस तीस सेकंड की वीडियोस को ऐसे स्क्रॉल करते रहते हैं और उनका दिमाग जो है उसमें ही बटा रहता है और वो लगभग घंटे घंटे, दो दो घंटे, तीन तीन घंटे ऑन एन एवरेज आप देखेंगे तो चार चार पाँच पाँच घंटे लोग जो है रील्स को और शॉर्ट्स को स्क्रॉल कर लेते हैं। और यहाँ पे ये बात कही जा रही है कि आज के टाइम पे यही है, जब लोग इतने लोग इतने रील्स देखेंगे तो चीज़ें वायरल तो हो ही जाएँगी। और ऊपर से जो फेक र्यूमर्स होते हैं एक तरीके के, जो फेक रील, फेक जो वीडियोस होते हैं, एक बड़ी वीडियो को कट करके उसकी छोटी सी क्लिप को उठा करके कहीं पे डाल दिया गया, उसका अब क्या इम्पैक्ट होगा वो अलग बात है। यहाँ पे बात कही गई कि एक हमारे जो है जयशंकर प्रसाद जी जो थे, उन्होंने एक बारी कोई स्पीच दी थी कहीं पे, किसी जो है कहीं मुंबई में गए हुए थे, आईआईएम मुंबई में गए थे, वहाँ पे कोई स्पीच दे रहे थे, वहाँ पे उन्होंने किसी बच्चे ने उनसे क्वेश्चन पूछा कि जो है हमारे टूरिज्म को लेकर के या कुछ ऐसी चीज़ों को लेकर के श्रीलंका से संबंधित था। वो क्या था, my first advice to you would be the next time you want to take a holiday go to Sri Lanka. He said in the now popular clip, many social media users in both countries understood this as a fillip for Sri Lanka's tourism industry. जब वो वहाँ पे गए थे तो किसी बच्चे ने उनसे क्वेश्चन पूछा था कि जो हमारी नेबरहुड की पॉलिसी है उसमें हम, हमने कितना काम किया है, हम कितने मतलब ज़्यादा अच्छे साबित हुए हैं, हमारा रिलेशन कैसा रहा है अदर कंट्रीज़ के साथ में। तो इसके पक, इसको लेकर के ऐसी कोई क्वेश्चन था, तो इसको लेकर के जयशंकर प्रसाद ने वहाँ कहा था कि अच्छा आप अगली बार अगर कहीं टूरिज्म पे जाइएगा तो आप श्रीलंका चले जाइएगा और वहाँ जाकर के लोगों से आप बात करिएगा, उनसे मिलिएगा, तब आपको पता चलेगा कि हाँ हमने इन चीज़ों पे काम किया है कि नहीं किया है। और फिर उन्होंने आगे एडिशन में बताया कि हमने श्रीलंका को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट भी किया था जब वहाँ पे क्राइसिस आई थी 2022 में, तो हमने साढ़े चार बिलियन का अराउंड साढ़े चार बिलियन डॉलर का जो है सपोर्ट किया था, जो कि जितना इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने प्रोवाइड करवाया था उससे ज़्यादा हमने जो है श्रीलंका को प्रोवाइड करवाया था उसके जो है बहुत ही बुरे स्थिति में। तो वहाँ पे आप जब जाएंगे टूरिज्म के लिए तो जाकर के आप देखिएगा कि हम इंडिया का क्या वहाँ पे क्रेडिबिलिटी है, कैसे जो है लोग इंडिया को लेते हैं वहाँ पे। और अगला जाना हो तो आप श्रीलंका चले जाइएगा। तो वो कुछ इस तरीके की बात कर रहे थे, तो यहाँ पे लोगों ने उसको छोटा सा क्लिप को कट करके जैसा ही उन्होंने बस ये शब्द बोला कि अगली बार आपको कहीं घूमने जाना हो तो आप श्रीलंका चले जाइएगा, तो इतनी इतनी ही क्लिप को कट करके कहीं पर लोगों ने डालना शुरू कर दिया और ये मालदीव के साथ में जुड़ गया। अब यहाँ पे आप जानते हैं कि कितना ज़्यादा एस्केलेशन हुआ है इशू का मालदीव के साथ में इंडिया का। तो इस तरीके से चीज़ें वायरल हो जाती है और पूरी वीडियो तो वायरल हुई नहीं, बाद में भी उन्हों-, उन्होंने कुछ चीज़ें बोली वो भी वायरल नहीं हो पाई। और वहाँ के फिर मिनिस्टर भी आए थे, उन्होंने भी इस चीज़ को एक्सेप्ट किया, उनको लगा कि हाँ भारत में जो है जयशंकर प्रसाद ने श्रीलंका के टूरिज़्म को जो है प्रमोट करने के लिए ऐसी बात कही, क्योंकि उन्होंने कहा कि श्रीलंका में आप विजिट करिए टूरिज़्म के लिए, तो एक तरीके से उन्होंने श्रीलंका को अपना ही देश समझा है। तो जैसे ही उन्होंने बोला कि अपना ही देश समझा है, तब यहाँ की वीडियो को काट करके लोगों ने डालना शुरू कर दिया। उनको इस बात पे कितनी ज़्यादा सुननी पड़ी श्रीलंका के लोगों से कि आप हमारी सॉवरेंटी, हमारी संप्रभुता से समझौता करने के लिए तैयार हैं। लेकिन बाद में उन्होंने कुछ कुछ और भी चीज़ें कही, वो चीज़ें वायरल नहीं हो पाई। तो देखिए हम लोग का, हम लोग यही कर रहे हैं कि हम र्यूमर्स पे बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं। आप देखेंगे कि अब जैसे ही इलेक्शन नज़दीक आ रहा है, ढेर सारे प्रोपेगेंडा फैलाए जाएंगे, चाहे वो फेसबुक हो, चाहे वो इंस्टाग्राम हो, चाहे वो यूट्यूब हो, सोशल मीडिया हो, कहीं पे भी आप देखेंगे दुनिया भर के प्रोपेगेंडा चलेंगे। एक पार्टी दूसरी पार्टी को लेकर के ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्लिप्स को जो है कट करके डालती रहेगी और कितने ही लोग उसके झांसे में आते रहेंगे, उनको लगेगा हाँ हाँ एकदम ये सही है। और आज के टाइम पे आप देखेंगे तो लोगों को भड़काना तो यूं एक चुटकियों का काम हो गया है कि हम अपने खुद के डिसीजन से, खुद के दिमाग से तो जो है किसी चीज़ को समझते ही नहीं है। हम बस बाहर से जो चीज़ें आ रही होती हैं उन्हीं को ही ज़्यादा से ज़्यादा ग्रेस्प करते हैं, उन्हीं पे हम जो है रिएक्ट करने की कोशिश करते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके खुद के इमोशंस आपके कंट्रोल में ही नहीं है, आपको जो है कोई भड़का सकता है, कोई बाहरी इंसान भड़का सकता है, आपके इमोशंस को आपको गुस्सा दिलवा सकता है, तो फिर तो आपका कंट्रोल ही नहीं रहा अपने पे। आप उन चीज़ों को तब ऐसा रिएक्ट करिए जब आप चाहें कि आपको रिएक्ट करना है इन सब चीज़ों पे। लेकिन यहाँ पे हमारे साथ यही होता है, चाहे वो हमारी नॉर्मल लाइफ हो, चाहे वो हमारी पब्लिक की लाइफ हो, यहाँ पे क्या होता है कि बस कोई भड़काने वाला चाहिए और लोग इस ताक में बैठे रहते हैं कि आपको कब जो है भड़काने का मौका मिल जाए। देखिए, सबसे मुश्किल काम क्या होता है? किसी भी ऐसी सिचुएशन में शांत रहना। कोई भी आपको भड़काए, आप ना भड़के, सबसे मुश्किल काम यही है। मुश्किल काम ये नहीं है कि आपको किसी ने सामने वाले ने भड़काया और आप एकदम ज़बरदस्त भड़क गए, मारपीट पे उतारू हो गए। ये काम तो हर कोई कर लेता है दोस्तों, लेकिन आप बिल्कुल आपने उस चीज़ पर रिस्पॉन्ड ही नहीं किया उस चीज़ को लेकर के, ये काम करना मुश्किल है लोगों के लिए, क्योंकि हमारे इमोशंस ऐसे कि हमें गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता है, हम चीज़ों पर रिएक्ट बहुत जल्दी कर देते हैं, लेकिन उसको दबाना, उसको कंट्रोल करना हमारे लिए बहुत मुश्किल काम है। तो ट्राई करके देखिएगा आप लोग भी कि अगर कोई अगली बार से आपको भड़काने की कोशिश करे तो आप नहीं भड़केंगे। चलिए अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। इंपॉर्टेंट आर्टिकल ये है हमारा काफ़ी ज़्यादा। Are Interpol's notice being politically exploited. यहाँ पे बात कही जा रही है जो इंटरपोल है हमारा, उसकी जो नोटिसेज होती हैं वो राजनीतिक रूप से जो एक्सप्लॉइट की जा रही हैं, क्या बात क्या है? The International Criminal Police Organisation, Interpol जिसको हम बोलते हैं, इंटरपोल क्या है? इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। More commonly known as Interpol, comprising 194 members. कितने मेंबर्स हैं इसमें इंटरपोल में? 194 मेंबर कंट्रीज हैं इंटरपोल में। Plays a crucial role as an information sharing network to enable national police forces to combat trans, uh, transnational crimes. ये जो ये एक तरीके से जो है इंफॉर्मेशन शेयरिंग नेटवर्क का काम करती है किसी भी आपस की कंट्रीज़ में, जो मेंबर कंट्रीज़ हैं इनके बीच में, कि कहीं पे भी किसी भी देश का कोई भी अपराधी है वो किसी दूसरे देश में चला गया तो उनके बीच में एक तरीके से लिंक का काम करती है, इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाने का काम करती हैं, जिससे कि वो जो है अपराधी को पकड़ा जा सके और उसको सज़ा दी जा सके। तो लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ नोटिसेज ये इशू करती है, लेकिन उसको लेकर के कहा जा रहा है कि क्या ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड नोटिसेज हैं क्या। अब यहाँ पे एक ब्लू कॉर्नर नोटिस की बात कही गई है और एक रेड कॉर्नर नोटिस की बात कही गई है। पहले इसके पहले हम ये चीज़ देख लेते हैं कि concern have been raised about the misuse of Interpol's notice system, specially the issuance of blue corner notice. इस ब्लू कॉर्नर नोटिस को लेकर के, इसकी, इसको इशू करने को लेकर के इंटरपोल के ऊपर काफ़ी ज़्यादा एक्यूजेशन लगाए गए हैं कि ये जो है काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकली मोटिवेटेड जो है नोटिस होता है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा स्क्रूटिनी नहीं की जाती है ब्लू कॉर्नर नोटिस पे। रेड कॉर्नर नोटिस पे तो काफ़ी ज़्यादा स्क्रूटनी की जाती है, लेकिन ब्लू कॉर्नर जो नोटिस होता है उस पर ज़्यादा स्क्रूटनी नहीं की जाती है। विच आर लेस स्क्रूटनाइज्ड, हाँ यहीं पे यहाँ यही कहा जा रहा है कि कम स्क्रूटनाइज किया देयर रेड कॉर्नर नोटिसेज।
Critics argue that countries often exploit existing protocols to target political refugees and dissidents. While efforts have been made to address this question remain about striking a balance between facilitating police cooperation and preventing misuse of this powerful tool. अब यहाँ पे किसी भी देश में पॉलिटिकली मोटिवेटेड हो करके भी ऐसे नोटिस इशू किए जा सकते हैं। कोई भी ऐसा व्यक्ति है उस तरीके के क्राइम नहीं किया, लेकिन वहाँ की पॉलिटिक्स के हिसाब से उसके प्रति जो है रेड कॉर्नर नोटिस जारी करवा दिया गवर्नमेंट ने या ब्लू कॉर्नर नोटिस जारी करवा दिया, तो इसका मिसयूज होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है। अब हम देख लेते हैं कि ब्लू कॉर्नर नोटिस होता क्या है। सब मिला करके जो इंटरपोल है वो सात नोटिस जारी करती है, सात नोटिस इशू करती है। कौन कौन से? रेड नोटिस होता है, येलो नोटिस होता है, ब्लू नोटिस होता है, black notice, green notice, orange notice and purple notice. ये सात नोटिस जारी करते हैं। कितने? सेवन नोटिस इंटरपोल जारी करता है ये, जिसमें यहाँ पे हम बात कर रहे हैं ब्लू कॉर्नर नोटिस की और रेड कॉर्नर नोटिस की। ठीक है, अब blue corner notice also known as a inquiry notice. Blue corner notice को हम किस नाम से और जानते हैं? इंक्वायरी नोटिस, इंक्वायरी नोटिस के नाम से भी जानते हैं दोस्तों। ठीक है, inquiry notice allows police forces in member states to share critical crime related information such as obtaining a person criminal record. यहाँ पे ये जो ब्लू कॉर्नर नोटिस होता है वो क्या करता है? Allows police forces in member states, जो मेंबर स्टेट्स हैं 194 मेंबर स्टेट्स हैं उनके बीच में क्या करता है? Member information such as obtaining a person criminal record, इनके बीच में ब्लू कॉर्नर नोटिस के माध्यम से वो आपस में बीच में किसी भी व्यक्ति के बारे में उसका जो पर्सनल रिकॉर्ड है, उसका क्या क्रिमिनल हिस्ट्री रही है, सब सारी चीज़ों को आपस में वो शेयर कर सकते हैं ऐसा इशू करके। And location and having his और her identity verified among others, उसकी कोई भी व्यक्ति है उसकी आइडेंटिटी को वेरीफाई किया जा सकता है इस नोटिस के माध्यम से कि वो किस कंट्री में है, कहाँ पर रह रहा है, तो ये नोटिस जारी करके ऐसा किया जा सकता है। For instance in January 2020 Interpol issued a blue corner notice to help locate fugitive self style god man Nityanand. 2020 में नित्यानंद को आप जानते हैं कि वो जो है एक्सप्लॉयटेशन के मामले में के उन्होंने एक्सप्लॉइट किया था, आप कह लीजिए एक तरीके से ये बाबा बने हुए हैं, सेल्फ सेल्फ स्टाइल्ड बोलते हैं इनको दोस्तों। ये बाबा लोग भी तो आजकल पता नहीं क्या ही करते हैं, मुझे तो अब तो किसी भी बाबा पे भरोसा नहीं होता है दोस्तों, किस किस तरीके के इनके क्या ही चल रहे होते हैं। और इन्होंने आप देखेंगे पूरा एक आइलैंड खरीद रखा है जिसको इन्होंने खुद से ही, अब यहाँ से जब इनको भाग गए यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे ऐसा कांड कर दिया इन्होंने, वीडियो वायरल हो गई, तो यहाँ से भाग गए। अब यहाँ पे जा करके उन्होंने एक आइलैंड बनाया है जहाँ पे उसको पूरी अलग से देश बनाने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ शिव के नाम से, कुछ शिवा लैंड या कुछ पता नहीं क्या, वो मेरे को याद नहीं है अभी। और जिसको यूएन में जा कर के वहाँ से अप्रूव करवाने की भी उन्होंने कोशिश करी कि आप अप्रूव कर दीजिए। ऐसे ऐसे लोग हैं दोस्तों, और इनके पास इतने पैसे कैसे आते हैं?
तो मुझे भी लगता है कहीं पे जो है बाबा बाबी बन के ही काम चलेगा, ऐसे तो काम होगा नहीं। देखिए ये लोग बाबा बन के लोगों को मूर्ख बनाना आज के टाइम पे कितना ही आसान है। ऐसे ऐसे लोग आप देख देख रहे हैं, आसाराम जी हमारे इतने सालों से, जी तो क्या ही लगा उनके नाम के सामने, इतने सालों से जेल में बंद है और इतने सालों तक, इतनी उम्र तक उन्होंने लोगों को बेवकूफ़ बनाया। और आज भी मैं कुछ लोगों को देखती हूँ जो उनके भक्त रहे हैं, वो आज भी इतनी अंधभक्ति के साथ में आंख बंद करके आज भी उनकी पूजा करते हैं। वो कहते हैं कि नहीं ऐसा तो कुछ हुआ ही नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ एक अफवाह है, झूठ है। और यहाँ पे लोग सच में एक हरी चटनी और पता नहीं कौन सी समोसा खिला करके लोगों को पता नहीं कौन सा आशीर्वाद दिया जाता है। मुझे तो सच में समझ नहीं आता कि लोगों का कॉमन सेंस कहाँ चला जाता है इन सब चीज़ों पे। आप सीधे सीधे देख रहे हैं जिन चीज़ों का कोई लॉजिक नहीं बनता है दोस्तों, उन पे भी लोग भरोसा करते हैं और यहाँ पे लोग इसी का फ़ायदा उठा करके अपने आप को इतना फ्लरिश कर लेते हैं और उनको ही देख करके कुछ ऐसे लोग भी फिर मार्केट में आने लगते हैं। ये भी एक तरीके का मार्केट ही बनता चला जाता है कि जब ये बंदा इतना जो है, इस तरीके का बंदा जो है इतना बाबा बन गया, इतने पैसे कमा रहे, इतने मजे कर रहा है, तो हम क्यों ना बाबा बन जाए। लोग इसमें भी कोशिश करने लग जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए 2020 में नित्यानंद जी जो थे, इनके खिलाफ जो है एक ब्लू कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था। इनकी कहाँ पे हैं ये और इनको इनकी लोकेशन कहाँ पे है, इनके जो है क्राइम रिकॉर्ड इनका क्या रहा है, चीज़ें क्या रही हैं, तो ये देखने की कोशिश की गई थी। और आगे अब हम देखते हैं how does it differ from a red corner notice. ये रेड कॉर्नर नोटिस से अलग कैसे होता है। A red corner notice is issued by a member state to arrest a wanted criminal through extradition or any other similar lawful action. जो रेड कॉर्नर नोटिस होता है वो कोई भी एक कंट्री निकालती है। मान लीजिए कि इंडिया से कोई भाग गया, विजय माल्या भाग गया या जो है नीरव मोदी भाग गए, तो उनके खिलाफ इंडिया एक रेड कॉर्नर नोटिस निकालेगी इंटरपोल के लिए कि भाई आप जो है ये जहाँ पे भागे प्लीज़ उनको यहाँ पे ले आइए, हम उनको अपने यहाँ बुलाकर सज़ा देंगे। और <laughs> ऐसे तो आराम से कोई भाग के आ भी जाएगा कि हाँ चलो हमें सज़ा दे दो, हम आ रहे हैं। लेकिन ये रेड कॉर्नर नोटिस इसीलिए जो है इशू किया जाता है, किसी भी कंट्री के थ्रू इशू किया जाता है, कोई भी मेंबर स्टेट है वो। Such notices are issued against persons wanted by national jurisdiction for prosecution or to serve a sentence based on an interest warrant or court decision. ठीक है, किसी भी जो है कोर्ट डिसीजन या किसी के थ्रू जो है किसी व्यक्ति को प्रोसिक्यूट करने की बात कही जा रही है, वो किसी भी लॉ के तहत जो है क्रिमिनल घोषित कर दिया गया है किसी कंट्री में, तो उसके खिलाफ कोई भी मेंबर स्टेट जो है एक रेड नो, रेड कॉर्नर नोटिस जारी कर सकती है। The country issuing the request need not to be the home country. जो रिक्वेस्ट कर रही है कोई कंट्री, वो उसकी जो फ्यूजिटिव है, जो भगोड़ा है, फ्यूजिटिव मतलब भगोड़ा होता है दोस्तों, जो भाग गया होता है किसी कंट्री से कोई क्राइम करके, तो जो फ्यूजिटिव होता है वो ज़रूरी नहीं है कि वो उसी कंट्री का ही हो जो कंट्री नोटिस जारी कर रही है, वो ऐसी जगह का भी हो सकता है। मान लीजिए हमारे देश का कोई इंसान है, वो जाकर के अफ्रीका की किसी कंट्री में क्राइम करके भाग जाता है, तो वो जिस कंट्री में क्राइम करके भाग जाएगा तो वो कंट्री भी उसके खिलाफ जो है रेड कॉर्नर नोटिस जारी करवा सकती है।
उसको पकड़वाने के लिए। Fugitive Interpol acts even on the request of country where the alleged crime has been committed, यही बात कही जा रही है। While blue corner notice are issued prior to the filing of criminal charges, criminal charge को फाइल करने से पहले ही ब्लू कॉर्नर नोटिस को जारी किया जाता है। Red corner notices generally followed follow criminal convictions. जो रेड कॉर्नर नोटिस, इन दोनों में डिफरेंस क्या है कि जो ब्लू कॉर्नर नोटिस होता है वो क्या है, किसी पे फाइलिंग क्रिमिनल चार्ज किसी के ऊपर फाइल करने से पहले जो है ब्लू कॉर्नर नोटिस जारी किया जाता है कि भैया ब्लू कॉर्नर नोटिस जारी कर दिया, किसी भी मेंबर स्टेट में कहाँ पे हैं ये, इनको जो है पकड़वा दो, हमारे यहाँ पे भेज दो, फिर हम इनके ऊपर जो है केस चलवाएँगे अपने यहाँ पे। और रेड कॉर्नर नोटिस क्या है कि हमारे यहाँ पे उसके ऊपर क्रिमिनल कन्विक्शन है, क्रिमिनल कन्विक्शन है मतलब कि उसको एक तरीके से अपराधी घोषित किया जा चुका है और वहाँ से भाग चुका है, उसको फिर बुला करके सजा देनी है फाइनली। तो ऐसे के लिए जो है हम रेड कॉर्नर नोटिस जारी करते हैं। The concerned individual can be stopped and arrested while travelling through a member state. इन एक सौ चौरानवे मेंबर स्टेट में कहीं पे भी अगर उसके खिलाफ ये नोटिस जारी कर दिया जाता है तो किसी भी कंट्री में फिर पकड़ लिया जाएगा, कहीं पे भी रोक दिया जाएगा। There will also be other detrimental consequences such as the closure of bank accounts. Bank account को उसके बंद किया जा सकता है, कहीं पे भी उसका बैंक अकाउंट हो तो। However, Interpol cannot compel law enforcement authorities in any country to arrest the subject of a red corner notice as the exercise of such power in entirely discretionary. लेकिन बात क्या है कि अगर ये रेड कॉर्नर नोटिस जारी भी कर दिया गया है तो भी वो किसी भी मेंबर देश को ये कंपेल नहीं कर सकता, बाध्य नहीं कर सकता है कि आप उस व्यक्ति को पकड़ो ही। वो उस कंट्री के स्पेसिफिक डिस्क्रिशन, उसके खुद के जो है मत पे जो है डिपेंड करेगा कि वो क्या करना चाहता है, वो देश उसको पकड़ना चाहता है कि नहीं पकड़ना चाहता है। In 2028 red corner notice was issued against fugitive billionaire Nirav Modi. Nirav Modi के अगेंस्ट में 2018 में जो है रेड कॉर्नर नोटिस जारी किया गया था। Relation to the Punjab National Bank में, पीएनबी में जो उन्होंने स्कैम करके पैसे वैसे लेकर के स्कैम करके भाग गए थे Nirav Modi. However, in 2022, Interpol rejected a second request by the India to issue such a notice against Gur, Gurpatwant Singh Pannun, जो अमेरिका में है। आप देखेंगे उन पे अटैक एक बारी किया गया था, जिसको लेकर के अमेरिकन गवर्नमेंट ने बोला था कि इंडिया ने करवाया है ये अटैक, इंडिया ने करवाया है, इसको लेकर के काफ़ी ज़्यादा एस्केलेशन हो गई थी, बहस हो गई थी इंडिया और यूएसए के बीच में। तो उसको लेकर के इंडिया ने जो है गुरु गुरपतवंत सिंह पन्नून को लेकर के भी एक रेड कॉर्नर नोटिस जारी करने के लिए इंटरपोल से रिक्वेस्ट करी थी कि हम एक जारी करेंगे, लेकिन इंटरपोल ने फिर जो है दूसरी बारी इंडिया के रिक्वेस्ट को जो है डिनाई कर दिया था, ये कहते हुए कि ये जो है अलग से पॉलिटिकली मोटिवेटेड जो है इनका ये मुद्दा हो सकता है।
Whom the Union Ministry of Home Affairs has listed as a terrorist. हमारे यहाँ इनको जो है एज अ टेररिस्ट जो है लिस्ट किया गया है कि ये टेररिस्ट हैं। जो आप देखेंगे पंजाब में खालिस्तान वगैरह की मांग को लेकर के चीज़ें चल रही हैं, तो वहाँ से संबंधित इनको जो है रखा गया है टेररिस्ट के कैटेगरी में। The agency said that India has failed to provide sufficient information to support its case and that is his activities have a clear political dimensions. उन्होंने कहा कि जो इंटरपोल है उसने बोला कि ये आपका पॉलिटिकल जो है क्लियरली पॉलिटिकल आपका मोटिवेशन है, आप इससे जो है पॉलिटिकली मोटिवेट होकर के इसको नोटिस करवाने की कोशिश कर रहे हैं। Is the notice system prone to misuse? क्या ये इसका मिसयूज हो सकता है? हाँ, मिसयूज हो सकता है इस नोटिस का। अभी तक सबसे ज़्यादा किसने किया है? रशिया ने किया है। यूएस की US rights organisation Freedom House, Russia is responsible for 38% of all public red notices. जो भी पब्लिक रेड नोटिसेज हैं उनमें से 38% सिर्फ और सिर्फ रशिया से ही किया गया है। आप देखते हैं कि दोस्तों रशिया को क्या है कि वो कोई भी बाहर चला गया है और उसके रशिया के गवर्नमेंट के अगेंस्ट में कुछ भी बोल रहा है, कर रहा है, तो रशिया को तो भाई उसको पकड़वा के मरवाना ही होगा, क्योंकि जो ही कोई आवाज़ ना उठा सके और उनकी गवर्नमेंट फिर से बन सके, तो ये सारे काम तो करने ही होंगे उनको पुतिन भाई साहब को। तो फिर इसके लिए तो वो जो है रेड कॉर्नर नोटिस जारी करवाएंगे ही, पकड़वाने की कोशिश करवाएंगे ही। क्रेमलिन, जहाँ पे उनके प्रेसिडेंट रहते हैं, उस प्रेसिडेंट हाउस का क्या नाम है? क्रेमनिल, Kremlin. Although Interpol's constitution explicitly forbids any activities of a political character, activists have accused it to it of failing to enforce this rule. Much of this outrage is directed at Russia, which has repeatedly issued notices and diffuses diffusion for the arrest of Kremlin opponents. जो क्रेमलिन के उनके राष्ट्रपति के जो है अपोजिशन में रहते हैं उनको सबको पकड़वाने की कोशिश कई बारी करी है, और ऐसा कई कंट्रीज़ ने भी किया हुआ है, चाहे वो चाइना हो, ईरान हो, टर्की हो, ट्यूनिशिया हो और अदर कंट्रीज़ भी हों, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मिसयूज़ किया हुआ है इसका। तो चलिए चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। In response to the mounting criticism, Interpol tough, toughened the oversight of its red notice system. However, vulnerabilities remain when it comes to the issuance of blue notices. यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि इन सबको देखते हुए जो इंटरपोल है उन्होंने अपने रेड नोटिस के सिस्टम को काफ़ी टफ बना दिया है कि आपको जो है रेड कॉर्नर नोटिस जारी करना है तो आपको कई चीज़ों से होकर के गुजरना पड़ेगा, इतनी आसानी से रेड कॉर्नर नोटिस जारी नहीं किया जा सकता। लेकिन जो ब्लू कॉर्नर नोटिस है उसमें ज़्यादा कुछ स्क्रूटनी की नहीं जाती है, तो इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल हो जाता है इसके मामले में, नोटिस जारी करने के मामले में। तो ब्लू कॉर्नर नोटिस ज़्यादा आराम से इशू किया जा सकता है। <coughs> सॉरी दोस्तों, ठीक है। The agency's data shows that blue notices have roughly doubled in number over the past decade. पिछले दशक से अभी तक जो है डबल हो चुकी है ब्लू कॉर्नर नोटिस की संख्या जारी करने की। सॉरी दोस्तों।
अगला आर्टिकल है हमारा government unveils four web portals for news publishers. News publisher के लिए चार जो है वेब पोर्टल उन्होंने लॉन्च किया हुआ है हमारी गवर्नमेंट ने। वो कौन कौन से देख लेते हैं, बस नॉर्मल छोटी सी न्यूज़ है, बहुत ज़्यादा बड़ी न्यूज़ नहीं, तो जल्दी देखेंगे इसको हम। Union information and broadcasting minister Anurag Singh Thakur, कौन है अनुराग सिंह ठाकुर? आप देखेंगे स्पेस सेक्टर में hundred percent F D I allow किया हमारी गवर्नमेंट ने, तो उसमें भी इन्होंने इनका स्पीच आया था। ये कौन है हमारे इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर है, मिनिस्टर है ये। On the Thursday launched four online portals of the Central Bureau of Communication, Central Bureau of Communication, the Registrar of Newspapers. ये कौन है? ये रजिस्ट्रार, न्यूज़पेपर का registrar of India, the new media wing and the digital addressable system of the ministry. ठीक है, इन्होंने ये जो है नोटिस जारी किया, सॉरी लॉन्च किया है फॉर ऑनलाइन पोर्टल्स को of the Central Bureau of Communication. इनके इनके इन चारों के जो है एक अलग अलग इन्होंने जो है लॉन्च किया हुआ है पोर्टल। वो पोर्टल कौन कौन से हैं वो हम देख लेते हैं, किन के लिए है, पहले ये किन के लिए है वो देख लेते हैं। टीवी चैनल्स के लिए, न्यूज़पेपर के लिए, इन्वायरमेंट कंड्यूसिव एक इन्वायरमेंट, बिजनेस इन्वायरमेंट प्रोवाइड करवाया जा सके न्यूज़पेपर्स के लिए, जो आराम से चीज़ों को गवर्नमेंट तक भी उनकी पहुंच हो सके और चीज़ों को ज़्यादा बेटर तरीके से वो कर सके, तो इसके लिए वो पोर्टल बनाया गया है। इन्हेंस ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता लाने के लिए, efficiency in government, government communication, provide easy access to authority authentic government videos, जिसमें ऑथेंटिक गवर्नमेंट वीडियोस उनको मिल सके। इन सारी चीज़ों की पहुंच बनाने के लिए न्यूज़पेपर्स को, टीवी चैनल्स के लिए उन्होंने ये पोर्टल लॉन्च किया। पोर्टल का क्या नाम है? एक है नेविगेट भारत। नेविगेट भारत किसके लिए है? For videos on the on the entire gamut of the government's development related and citizens welfare oriented measures. जो भी गवर्नमेंट ने वेलफेयर के लिए सिटीजन के मेजर लिए हैं या फिर गवर्नमेंट से संबंधित जो भी वीडियोस होते हैं, जो काम करती है गवर्नमेंट उससे संबंधित जो वीडियो होते हैं वो कहाँ पे मिल जाएगा? नेविगेट भारत पे इन लोगों को मिल जाएगा, न्यूज़पेपर को, टीवी चैनल्स को, जहाँ से वो वीडियोस को वो उठा सकते हैं। ऑथेंटिक वीडियोज होंगे, फेक वीडियोस नहीं होंगे। आप देखते हैं फेक वीडियोस कितने ज़्यादा चलते हैं, तो इसको भी, इसके चलते हुए इनको ये लाने की जरूरत पड़ी है। द फोर पोर्टल्स में एक और एक है, वो कौन सा है? प्रेस सेवा। प्रेस सेवा एक है, प्रेस सेवा, प्रेस सेवा इसका क्या काम है दोस्तों? प्रेस सेवा का, का काम है for registration of newspaper and periodicals and newspaper के रजिस्ट्रेशन के लिए, जो पीरियोडिकल्स निकलते हैं उनके रजिस्ट्रेशन के लिए ये कौन सी साइट है? प्रेस सेवा। प्रेस सेवा साइट है जहां पे उनका रजिस्ट्रेशन होगा। दूसरा नेविगेट होगा, नेविगेट भारत है। नेविगेट भारत में जो है नेविगेट, नेविगेट भारत, नेविगेट भारत में वो जो है वीडियोस को प्राप्त कर सकते हैं गवर्नमेंट की। और क्या है, the other portals are for registration of local cable operators, जो लोकल केबल ऑपरेटर्स हैं उनके रजिस्ट्रेशन के लिए पोर्टल बना हुआ है। A transparent empanelment, media planning and e billing system, ठीक है, मीडिया प्लानिंग और ई बिलिंग सिस्टम, इन सब के लिए जो है उन्होंने पोर्टल बनाया हुआ है। और लोकल लेवल पे भी जो है जो ऑपरेटर्स हैं उनके लिए भी पोर्टल बनाया गया है। चार पोर्टल यहाँ पे गवर्नमेंट ने बनाया। देखिए ये थोड़ा सा ब्लर आ रहा है तो थोड़ा मुझे, मुझे भी पढ़ने में इशू हो रहा है, लेकिन मैं आपको सारी चीज़ें मैंने इसमें समझा दी हैं आर्टिकल में दोस्तों, तो आप इसकी टेंशन मत लीजिएगा। अगला आर्टिकल हमारा elevated road for animals in Kaziranga park gets approval. The National Board of Wildlife कौन देता है इसका जो है अप्रूवल कौन देता है? National Board of for Wildlife, N B W L, N B W L. National Board for Wildlife has approved an elevated road over nine corridors. Nine corridors से लेकर के एक एलिवेटेड रोड का अप्रूवल दिया है इन्होंने, used by animals of Kaziranga National Park and Tiger Reserve. आप जानते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क क्या है? <clears throat> ये वन हॉर्न राइनो के लिए काफ़ी फेमस पार्क है हमारा पूरे जो है एशिया में कह लीजिए, वर्ल्ड में कह लीजिए यहाँ पे। और ये यहाँ पे मेन मेन कौन कौन से हैं, टाइगर रिजर्व भी हाँ, ये जो है बनाया गया है, और ये एलिफेंट्स के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिजर्व है हमारा काजीरंगा नेशनल पार्क का। Tiger reserve usually during heavy floods, जब काफ़ी ज़्यादा बाढ़ वाढ़ का समय आता है तो इन्होंने ऑब्जर्व किया कि ये ये जगह हैं जहाँ से जो जानवर है जब काफ़ी ज़्यादा बाढ़ होती है तो इन इन रास्तों से गुजर करके वो अपने आप को बचाते हैं, तो उन सारे ही को मिला करके इन्होंने एक एलिवेटेड कॉरिडोर का निर्माण करने की बात करी, जिसको किसने अप्रूव कर दिया है, एन बी डब्ल्यू एल ने इम्प्रूव, इम्प्रूव, अप्रूव कर दिया है, National Board for Wildlife ने अप्रूव कर दिया है। Announcing his this decision is a in a post on X. Assam chief minister हम Himanta Biswa Sarma, chief minister Himanta Biswa Sarma, उन्होंने बोला Thursday said the N B W L also approved two elevated railway corridors को भी इन्होंने जो है अप्रूव किया है along the southern boundary of Deepor Beel, Deepor Beel on the outskirt of Guwahati. Deepor Beel कहाँ पे है? गुवाहाटी में है दोस्तों, ठीक है। Deepor Beel, the Beel a wetland, क्या है ये दीपर बील कौन सा है? दीपोर बील या दीपोर बील बोलते हैं इसको, दीपोर बील। दीपोर बील रामसर साइट भी है दोस्तों, वेटलैंड है ये दीपोर बील, दीपोर बील, दीपोर बील। यहाँ से भी लेकर के इन्होंने दो, <clears throat> दो जो है रेलवे कॉरिडोर के ब-, ब-, जो है अप्रूव किया हुआ है। दीपोर बील, बील, बील है ये, सॉरी दोस्तों बील है। और ये क्या है आपका वेटलैंड है, वेटलैंड है, वेटलैंड है। और ये हमारे किस में आता है? रामसर की साइट में आता है दोस्तों, ठीक है। Wetland is important bird area, bird area भी है, काफी फेमस बर्ड एरिया है दीपोर बील, बर्ड एरिया भी है ये, देखिए ऐसे छोटे से आर्टिकल होते हैं, इनमें कितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन हमें मिल जाती है किसी चीज़ को लेकर के, क्योंकि क्वेश्चंस जो, अ, स्टैटिक में भी आते हैं दोस्तों, तो ऐसे ही कुछ कुछ चीज़ें जो न्यूज़ में बनी होती हैं वहीं से वो पिक कर लेते हैं। तो ऐसी चीज़ें हम देखते रहेंगे, चाहे वो आर्टिकल से ही क्यों ना हो, कोई भी चीज़, क्योंकि 395 टोटल आर्टिकल है दोस्तों, तो कोई पूरा का पूरा वो भी हमारा एग्जामिनर्स भी ये जो है वो उम्मीद नहीं करते कि आप पूरे 395 आर्टिकल्स रट के आएँगे, लेकिन वो ये उम्मीद तो ज़रूर करते हैं कि न्यूज़ में जो आर्टिकल्स बने हुए हैं उन पे तो नज़र आपने मारी ही होगी। तो इस वजह से कुछ कुछ चीज़ें ऐसी भी चीज़ें जो न्यूज़ में बनी हुई हैं तो उनको ये उम्मीद होती है कि आपने एक बार देखा तो ज़रूर होगा, तो ऐसी जगहों से वो क्वेश्चन उठाने की कोशिश करते हैं। तो ये आपका दीपोर बील क्या है, ये गुवाहाटी में है, outskirt boundary of Deepor Beel on the outskirt of Guwahati के आउटस्कर्ट में है, मतलब कि काफ़ी, अ, बाहर के एरिया में है। साइड में the Beel wetland and important bird area भी है, इज अ रामसर साइट भी है। The 35 kilometre elevated road project worth 6000 crore along an existing arterial highway skirting the northern boundary of Kaziranga. Kaziranga की northern boundary core area had been in the offing for years. According to the blueprint submitted to the union government, the 4-lane elevated road will have two tunnels, दो टनल होंगी, one with an estimated length of 1.5 kilometer and the other is 600 meters. तो इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी वो मैंने आपको बता दी। आप काजीरंगा के बारे में देखिए, दीपोर बील के बारे में देखिए। दीपोर बील में आप जानते हैं कि ये एक बर्ड सेंचुरी भी है हमारी, और जो है ये रामसर साइट भी है, वेटलैंड भी है। और यहाँ पे एक और ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो कौन सी है, अल्बानिया की न्यूज़ है। अब अल्बानिया के साथ अभी हमारे ऐसे राजनयिक संबंध नहीं थे, अभी रायसीना डायलॉग हो रहा है, तो वहाँ के भी जो है फॉरेन मिनिस्टर आए हुए हैं रायसीना डायलॉग में। और यहाँ पे हमने बात क्या करी है, Raisina dialogue, India to open diplomatic mission in Albania capital. Albania capital, अ, में जो है हमने एक डिप्लोमेटिक रिलेशन स्टार्ट करने की बात करी है। ये यूरोप की कंट्री, हम इसको मैप पे भी देखेंगे। और इन्होंने बोला, इन्होंने भी बोला है अल्बानिया ने भी कि हम भी अपनी एक एम्बेसी बनाएँगे इंडिया में। जैसा कि आप जानते हैं अगर ऐसा बनाया जा रहा है तो इसका मतलब है कि पहले से हमारे यहाँ पे इनके ऐसे राजनयिक संबंध नहीं थे, जो कि अब 2024 से स्टार्ट होने वाले हैं। किसके साथ में, अल्बानिया के साथ में। तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि हमारे अभी का जो है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे ये मैप मेरा गायब हो गया है, हम इसको लगा देंगे आगे। यहाँ पे बात क्या है कि एक अल्बानिया आप देखेंगे जो मेडिटेरेनियन सी से लगती हुई साइड में आप देखेंगे कि एक कंट्री है जो ग्रीस से भी लगती है साइड में, उसके इधर सामने की तरफ आप इटली को देखेंगे, बीच में आप सी देखेंगे और इधर अल्बानिया देखेंगे साइड में, और इधर से जाएँगे तो आपको यहाँ इंडिया मिल जाएगा। तो ये एक यूरोपियन कंट्री है, ये मैंने आपको बता दी है। तिरासा या तिरासा या तिसारा ऐसा कुछ करके इसकी कैपिटल है अल्बानिया की। तो आप लोग देख लीजिएगा, एक बारी नज़र मार लीजिएगा दोस्तों इस पे, क्योंकि हमारे जो है अभी के सिनेरियो में अल्बानिया के साथ में नए राजनयिक संबंध स्टार्ट होने जा रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए। क्वेश्चन में पूछ सकता है कि अभी कौन सी कंट्री के साथ में हमारे राजनयिक संबंध स्टार्ट होने वाले हैं, तो ये वो है आपका अल्बानिया, जो कि यूरोपियन कंट्री है। <clears throat> और दोस्तों देख लीजिए आप, फिर से मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग हमें सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो हमें थोड़ा दुख तो पहुँच रहा है, लेकिन हम मैनेज भी करने की कोशिश कर रहे हैं। और कुछ हमारे सब्सक्राइबर्स हैं जिनको पसंद आ रहा है वो सब्सक्राइब भी करना स्टार्ट किया है उन्होंने, उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया हमारी तरफ से। आप सभी लोग ऐसा कर रहे हैं तो शुक्रिया। और जो है ये देखिए, अगर आप करेंगे तो हमारा और ज़्यादा मोरल बूस्ट होगा दोस्तों, आप इस बात को समझिए और हमें सब्सक्राइब कीजिए। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, देखते तो हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उसके साथ ही साथ आप हमें सब्सक्राइब भी करने की कोशिश करिए तो हमें भी अच्छा फील होगा और आपके लिए भी अच्छे कंटेंट्स आते रहेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट दोस्तों। और यहाँ पे देखिए हमारे एनसीईआरटी की फाउंडेशन बैच चल रही है, वो बाइलिंगुअल है, बेसिक टू एडवांस है, वो बेसिक से लेकर के आपको एडवांस तक की चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। और आप यहाँ पे देखिए ये हमारा ऐप भी है, प्ले स्टोर में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। The notebook I S I S education for all करके आपको प्ले स्टोर में हमारा ऐप मिल जाएगा, या आप यहीं से इस क्यू आर से स्कैन करके आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं, जहाँ पे हमारे इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और आप अपने फाउंडेशन को मजबूत कर सकते हैं। अगर आप 2025 की भी तैयारी कर रहे हैं तो भी अपने फाउंडेशन को मजबूत बना सकते हैं, क्योंकि एनसीईआरटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है हमारे एग्जाम में दोस्तों। तो चलिए इसी के साथ में जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स और एडिटोरियल्स थे हमने यहाँ पे बड़े विस्तार में कवर करने की कोशिश करी, आपको सारे टर्म्स और छोटी-छोटी चीज़ें बताई। ऐसी चीज़ें होती हैं दोस्तों, जब हम देखते रहते हैं कंटिन्यूअसली न्यूज़ में, उसको पढ़ते रहते हैं तो कब वो कहाँ से कौन सा पॉइंट स्टिक हो जाता है हमारे दिमाग में और वो कर लेते हैं। तो लेकिन इसके साथ में ही मैं आपको दिखाना चाहूँगी जो हमारा आप कहिए तो हमारे आर्टिकल सारे ख़त्म हो चुके हैं दोस्तों। और हम यहाँ पे देख लेते हैं जो हमने आपको क्वेश्चन दिया था सबसे पहले, तो आपने, मुझे उम्मीद है कि आपने सॉल्व करने की कोशिश तो की होगी, लेकिन हम इसको देख लेते हैं। जो मैंने आपको कॉमन सेंस अप्लाई करने की बात करी थी वो यहाँ पे आप देखिएगी। Wild animals are the sole property, बात क्या कही जा रही है, with reference to the Indian laws, भारतीय कानून के तहत about wild life protection, consider the following statement. वन्य जीव संरक्षण के बारे में भारतीय कानूनों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहली बात क्या कही थी, wild animals are the sole property of government. ऐसा कैसे हो सकता है कि वाइल्ड लाइफ जो है पूरी की पूरी सोल और एकमात्र गवर्नमेंट की ही प्रॉपर्टी होती है? कॉमन सेंस से भी हमें समझ में आना चाहिए कि ऐसा नहीं हो सकता है दोस्तों। और दूसरा क्या है, पहले आप तीसरा देख लीजिए, apprehension of a protected wild animal becoming a danger to human life is sufficient ground for its capture और किलिंग। यहाँ पे मैंने यही कहा कि अगर आपको आशंका है किसी चीज़ की तो उसके बेस पे आप किसी की जान नहीं ले सकते हैं। एक कैप्चर मान सकते थे हम अगर कैप्चर ही लिखा होता, लेकिन आप किलिंग की भी बात कर रहे हैं तो मार तो नहीं ही सकते। अब यहाँ पे शेर खतरा हो सकते हैं, हमारे जो है चीते खतरा हो सकते हैं, हमारे टाइगर खतरा हो सकते हैं। तो ऐसी आशंका तो हर जगह पे जहाँ जहाँ पे जो है ये हैं उनको जो है ऐसी आशंका हो सकती है कि हमारे ऊपर अटैक कर देंगे और हमें आशंका है कि ये जो है हमारी जान को खतरा बन सकते हैं तो इनको मार देना चाहिए। तो ऐसे तो आप किसी भी जानवर को मान देंगे, मार देंगे। आप तो ऐसे किसी इंसान को भी मारने की कोशिश करने लग जाएंगे कि हाँ ये हमारे जान के लिए खतरा, मुझे ऐसा लग रहा है, ऐसी आशंका है, लेकिन उसके लिए आपको पहले तो एक ठोस आधार तो होना चाहिए, एटलीस्ट प्रूफ तो होना चाहिए। तो ये भी ऑप्शन आपका सही नहीं होगा दोस्तों, अगर इसको हम नॉर्मली भी देखेंगे तो। और यहाँ पे क्या बात करें, when a wild animal is declared protected such animal is entitled for equal protection whether it is found in protected areas और आउटसाइड। बात क्या है, जब किसी जंगली जानवर को संरक्षित घोषित किया जाता है तो ऐसा जानवर समान सुरक्षा का हकदार है, चाहे वह संरक्षित क्षेत्र में हो, चाहे वो नेशनल पार्क वगैरह हो, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वगैरह हो, तो ऐसा जानवर चाहे वहाँ हो या जिनको, जिन जगहों को हमने वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या ये चीज़ें घोषित नहीं की है, तो क्या हम वहाँ के जानवर को, अगर मान लीजिए हमने अगर टाइगर को कहीं किसी स्पेसिफिक एरिया में संरक्षित घोषित किया है और किसी स्पेसिफिक एरिया को हमने जो है संरक्षण के दायरे में नहीं लाया, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम टाइगर्स को वहाँ पे जाकर के उनकी पोचिंग कर सकते हैं, उनको मार सकते हैं, या वो एलिफेंट ही क्यों ना हो, कोई भी हो, तो हम उनको वहाँ पे जाकर के मार सकते हैं। या <clears throat> अगर वो संरक्षण के बाहर भी कहीं निकल गया अपने उस एरिए से जहाँ पे वो संरक्षित है जिस दायरे में, और वहाँ से घूमते भटकते कहीं बाहर भी निकल गया, तो इसका मतलब भी तो नहीं है कि वहाँ से बाहर आ गया तो हम इसको मार सकते हैं। तो संरक्षित तो वो हर जगह पे है अगर उसको हमने अपने संरक्षण की लिस्ट में डाल रखा है। तो ये बात यहाँ पे सही हो जाती है आपकी। और यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, जंगली जानवर सरकार की एकमात्र संपत्ति है। सरकार की एकमात्र संपत्ति जंगली जानवर कैसे हो सकते हैं दोस्त, ये भी यहाँ पे गलत हो जाएगा। ठीक है, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका हो जाएगा दो सही। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने यही कहा कि हम जो है, क्योंकि हम लॉन्ग टर्म से, मैं यहाँ पे आपको तुक्का मारने की बात इसलिए नहीं कह रही हूँ क्योंकि हम लॉन्ग टर्म से पढ़ रहे होते तो हमारे एक सामान्य बुद्धि डेवलप हो ही जाती है पढ़ने के दौरान में, तो उन चीज़ों का हम प्रयोग करके कि हमें चीज़ें समझ में आने लग जाती हैं। ज़रूरी नहीं है कि हमें ये पूरा का पूरा, ज़रूरी नहीं कि हमने पढ़ के रट के ही रखा हो। देखिए आप कितनी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर लेंगे, लेकिन जितने क्वेश्चंस आते हैं सारे के सारे तो आप सॉल्व नहीं कर पाएंगे। बीस पच्चीस तीस क्वेश्चंस तो आपके सॉल्व करने की क्षमता से बाहर रहेंगे ही रहेंगे, और दस पाँच क्वेश्चंस तो ऐसे रहेंगे कि वो किसी आउट ऑफ द वर्ल्ड हो जाएंगे, किसी ऐसी दुनिया से आ जाएंगे कि आपको पता भी नहीं चलेगा कि आ कहाँ से गया आखिरकार ये क्वेश्चन। कुछ क्वेश्चंस तो आपको देख के लग सकता है शायद मैंने कहीं देखा था, लेकिन कुछ क्वेश्चंस तो आपको देख के लगेगा कि ये तो किसी अदर ही प्लेनेट के क्वेश्चन है। तो यहाँ पे हमें ऐसी चीज़ों की थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होती है, और बाद में जब हम एग्जाम के हॉल से बाहर आते हैं तो हमें लगता है कि हमने वहाँ पे प्रेशर में ऐसी बहुत सी ईजी ईजी चीज़ों को गलत कर दिया। तो हम प्रैक्टिस में रहेंगे तो ये चीज़ें हमारी वहाँ पे जा कर के गलत नहीं होंगी जो हमारी एग्जाम में गलत हो जाती हैं। अगर ऐसे क्वेश्चंस आपने दो चार भी गलत किए हैं, एक भी गलत किया है, दो भी गलत किया है, और उतने से कितने लोगों का सिलेक्शन रुक जाता है दोस्तों। तो हमें सबसे पहले एग्जाम हॉल में जा कर के हमें अपने जो हम मिस्टेक्स करते हैं जब हम टेस्ट दे रहे होते तो भी हमें इंश्योर करना होता है कि जो हम गलतियां सिली मिस्टेक्स करते हैं उनको बहुत ही माइन-, माइन्यूट करना है, बहुत ही कम करना है। तो इसी बेसिस पे ऐसे क्वेश्चंस हम लेके आ रहे हैं आप लोगों के लिए दोस्तों। तो हमने इसका आंसर भी बता दिया है और मैंने आपको बता दिया कि आप इसको जो है <clears throat> देख लीजिएगा दोस्तों। तो इसी के साथ हमें विदा दीजिए, खाते पीते मस्त रहिए, एनर्जी बनाए रखिए, अपने मेंटल हेल्थ का ख्याल रखिए, फिजिकल हेल्थ का ख्याल रखिए। आपके स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है, तो हम पूरी उम्मीद करते हैं आप अपने ध्यान रखेंगे, क्योंकि ये काफ़ी कम्बरसम तैयारी है, तो आपको अपने मेंटल हेल्थ का भी ध्यान बहुत ही कायदे से रखना है दोस्तों, ठीक है। कंपटीशन इतना ज़्यादा हाई है, आप अभी हाल में ही देख रहे हैं कि जो यूपी पुलिस की भर्ती थी, कांस्टेबल की भर्ती थी, सोचिए कम से कम 45, 40, 42 से 45 लाख लोगों ने जो है फॉर्म भरा था एग्ज़ाम देने के लिए। इतने लोग गए, साठ हज़ार, इकसठ हज़ार के आसपास वहाँ पे पोस्ट आई हुई थी, और उस पर भी बात हो रही है कि पेपर लीक हो गया। तो अब कुछ बच्चे होंगे उनके लिए तो ये मरने जीने का मुद्दा तक हो जाएगा कि हमने इतनी तैयारी करी थी, एक बारी किसी ने एग्ज़ाम दिया, बहुत मेहनत करके तैयारी करके दी, उस बारी उसको पूरा लग रहा है कि उसका हो जाएगा, और उसी बारी वो पेपर लीक हो जाता है, तो उसको कितना ज़्यादा दुख होगा उस चीज़ को लेकर के, उसने कितनी प्लानिंग कर रखी होगी, और अगली बार ऐसा हो गया कि बाई चांस ऐसा हुआ कि उसका उस चीज़ में जो है नहीं निकल पाया, तो उसके लिए तो वो मरने जीने तक का सवाल हो जाता है। तो इसलिए दोस्तों ऐसी चीज़ें तो चलती ही रहेंगी, ये तो खामियाँ हैं हमारे प्रशासन की तरफ से कि हाँ इन चीज़ों को इंश्योर करना चाहिए कि ऐसी चीज़ें ना होने पाएँ। जब हम एग्ज़ाम देने जाते हैं तो हमारे सर की क्लिप तक निकाल ली जाती है और लड़कों का कलावा निकाल लिया जाता है, लेकिन फिर भी जो है यहाँ पे ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं। तो आप लोग ध्यान रखिए कि इस चीज़ को अपने मेंटल हेल्थ का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है आपको। आप यूपीएससी में देखेंगे तो वहाँ पे ये सब चीज़ें नहीं होती हैं। जितने भी आप अदर उसके एग्ज़ाम में चलते चले जाएंगे, वहाँ आप जाएंगे तो आपके कान की बालियाँ तक निकाल ली जाती हैं लड़कियों की, कि हाँ इसमें कहीं कोई चीज़ ना हो। और वहीं पे ही सबसे ज़्यादा आप देखेंगे कि ऐसी चीज़ें होने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है, क्योंकि वो सिर्फ एक टीयर का एग्ज़ाम होता है कि आपने एक टीयर का एग्ज़ाम दिया, आप सेलेक्ट हो गए। अदर में क्या है कि आपने एक टीयर का एग्ज़ाम दिया तो पूरा का पूरा मेंस आपको लिखने के लिए पड़ा हुआ है। तो आप कितने भी तीस मार्क हाँ बन रहे होंगे, वहाँ पे आकर के आपने कुछ भी कर लिया होगा तो आपको जाके एक एग्ज़ाम पूरा लिखना ही होता है। तो वहाँ पे ये चांसेस कम हो जाते हैं, लेकिन वहाँ पे चांसेस ये सारी चीज़ों के बढ़ जाते हैं। एसआई का भी पेपर था, उसमें भी ऐसी चीज़ें हो गई थी, पिछले के पिछली बार हुआ था दोस्तों। तो ध्यान रखिए मेंटल हेल्थ का ऐसी सिचुएशन में ध्यान रखना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। तो अपना ख्याल रखिए दोस्तों। इसी के साथ में हमें विदा दीजिए। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।